हेलो दोस्तों नमस्कार, सभी लोग तेजी से जुड़ जाओ। और बीपीएससी टीजीटी का पेपर, जैसा कि आप सबके सामने आ, सभी लोगों ने लगभग एनालिसिस दे दी है, लेकिन कुछ क्वेश्चंस को लेकर के अभी भी बातें, सभी लोगों की मैं बात कर रहा हूं, लोगों ने ये कह रखा कि बीपीएससी आयोग अपने हिसाब से देखेगा। मैं आपको बता दूं कि आयोग देखेगा, सही बात है, नो डाउट, लेकिन हमें इस बात को समझना बड़ा आवश्यक होगा कि आखिर ऐसे कौन से प्रश्न हैं जिनको आयोग पर छोड़ देना ठीक होगा। ऐसे कौन से प्रश्न होंगे जिनको आयोग पर छोड़ना ठीक होगा। बहुत ध्यान से बातों को समझिए। ये जो ये मैंने लिखवाया है कि इतने प्रश्न के चुन लिए गए गलत उत्तर। सीएसके इतने लेट कहाँ कर दिया सर वीडियो बनाने में? असल में सीएसके भैया लेट नहीं किया, लेट नहीं किया। दरअसल देखिए, जो भी बातें दो एक्यूरेट दो, पांच मिनट लेट ही सही, एक दिन आधा दिन लेट ही सही, ठीक है ना। वॉल्यूम बढ़ाइए, आवाज नहीं आ रही है क्या? एक मिनट, ठीक है। तो ये अपना सेगमेंट है कि जो है लाउडनेस नहीं जा रहा जरा सा भी, आवाज नहीं आ रही है क्या? एक मिनट, एक मिनट रुक जाइए, चेक कर लें। तो वीडियो शेयर कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए और बने रहिएगा। आज आपको सभी बातों का डिटेल एनालिसिस दूंगा, सब एक एक करके, कट ऑफ एक एक करके मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। मतलब अभी तक जो भी बातें आप लोगों ने जाना है, हो सकता है कुछ अंतर मिलने वाला है आपको, क्योंकि आप जो जाने हो शायद कुछ आप जानना कम पाए हो अभी, ठीक है ना। एक मिनट चेक कर लेते हैं। बाकी तब तक ये आप जानते रहो कि आखिर वो प्रश्न है कौन कौन से जिनमें एनालिसिस करनी जरूरी है, जानना जरूरी है। मैं जब बीपीएससी की क्लास को ले रहा था उसी समय पर मैंने एक बात आपसे कह दिया था, शायद कुछ क्लास ठीक है, जानना, आवाज ठीक है, मैंने उसी समय पर आपसे कहा था कि लिटरेचर पढ़ लेना, तो बच्चों ने कहा कि अरे सर लिटरेचर पिछली बार नहीं आया था तो इस बार भी नहीं आएगा, ये वो दुनिया भर की बातें। ध्यान रखिएगा कि लिटरेचर अगर 9, 10 और 11 और 12 की बात करेंगे, लिटरेचर तो पूछना तय है। ये एकमात्र आपको डेमो दिया उन्होंने 15 क्वेश्चन का, और वास्तव में आपको बता दूं ग्रामर पोर्शन तो बहुत इजी थी, ग्रामर पोर्शन तो एकदम सरल सा है, लेकिन जो लिटरेचर पोर्शन 15 क्वेश्चन दिया है, मुझे लगता है कि बहुत कम बच्चे हैं जो इसको अटेम्प्ट किए होंगे। क्यों? दिमाग में तो ये बना था कि लिटरेचर नहीं आएगा। अब मैं आपको बता दूं कि लिटरेचर भी अब आपको पढ़ना पड़ेगा, ये जरूरी है, इसका बहुत ध्यान रखिएगा। तो ये देखिए हमारे पास इंग्लिश का जो पेपर है वो ये है, और इंग्लिश के पेपर में आपको एक एक करके मैं बता रहा हूं, बहुत ध्यान से चीजों को समझिएगा, है ना। दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, एक बात बता दो पहले, दिख रहा होगा ना? चलिए अब यहां पर पहला जो क्वेश्चन है, who wrote the Amoretti sonnet section? Amoretti sonnet section किसने लिखा? ये क्वेश्चन आ गया था लिटरेचर से। ये लिटरेचर का जो सेगमेंट है ना, वो एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट है भाई, और लिटरेचर आपको आनी जरूरी होगी। ये दो चीजें, लिटरेचर और लैंग्वेज, ये दोनों सेगमेंट आपको पढ़ना जरूरी होगा। आपको पिछली बार मैंने आपसे कहा था कि ये आएगा जरूर। अमरटी सोनेट की बात करें तो पहले क्वेश्चन में जॉन लिली ने नहीं लिखा, रॉबर्ट बर्न्स ने भी नहीं लिखा। हालांकि यहां पर जो ब्लंडन लिखा हुआ है, ये ब्लंडन ना होकर के स्पेंसर हो जाता तो काम बन जाती। तो इसमें से कुल मिला के ऑप्शन पहले वाले क्वेश्चन का नन ऑफ द एबव, इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ द एबव, इनमें से कोई नहीं। पहले का जो उत्तर होगा वो इनमें से कोई नहीं होगा।
दूसरा क्वेश्चन पढ़ते हैं, कह रहा है कि which of the following plays was not written by the Shakespeare. Shakespeare किस रचना को नहीं लिखे हैं ये जानना जरूरी है। तो शेक्सपियर ने किन रचनाओं को नहीं लिखा है, तो यहां पर जो लिखा हुआ है, तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि इनमें से कोई रचना इन्होंने नहीं लिखी। हाँ, इनमें से कोई रचना इन्होंने नहीं लिखी है। बोलो, the Jew of Malta, Tamburlaine या the winter's tell, बताओ, बताइएगा। इसमें से आपको डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, डी ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है 73, 73, 73 क्वेश्चन में कह रहा है कि who term the novel, who term the novel, novel ये जो टर्म है नॉवेल में कि province the writing that was a comic epic, comic epic इसको टर्म किसने दिया था, इस टर्म को किसने दिया था? तो याद रखना ये किसी ने नहीं दिया था, किसी ने नहीं दिया था इनमें से सभी। जब आप हमारी पेड क्लास में आते हो तो मैंने इन सब बातों को बहुत अच्छे ढंग से बताया है, बहुत ही अच्छे ढंग से बताया था। 74 की बात मैं अगर करूं तो 74 कह रहा है कि which of the following movie novels is an example of the uses of the gothic. Gothic मतलब होता क्या है? डरावनी, है ना, डरावनी। 74 ना, 74 गोथिक। देखो भाई एक चीज आपको बता दें, यहां पर आपको एक चीज जानना बड़ा जरूरी होगा, है ना, लेकिन याद रखना कि कासल ऑफ द ओट्रेंटो ये अपने आप में आ, था ही गोथिक, लेकिन यहां पर आपको मैं बता दूं ये गोथिक कम, ये गोथिक कम और इनमें से दो गोथिक, तो आपका ऑप्शन डी, ऑप्शन डी या आपको सिर्फ ऑप्शन सी, दो में से आपको एक का चयन करना होगा। तो ऐसे सेंस में हमें वेट करना चाहिए। दरअसल होता क्या है कि बहुत सारी चीजें होती जो आयोग अपनी मानता है, है ना, अपनी मानता है, तो कुछ हो सकता है, यानी इसमें ऑप्शन डी एंड सी दोनों ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा।
इसके बाद है आपका 75 क्वेश्चन नंबर, और 75 क्वेश्चन नंबर में क्या आ रहा है, 75 क्वेश्चन में देख लीजिएगा। 75 क्वेश्चन नंबर आपके सामने, और 75 में आपको ऑप्शन क्या कह रहा है कि who among the following romantic poets define the poetic faith in the bliss constituted by the willing of the suspension of this by S T Coleridge ने। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, एस टी कॉलरिज ने किया, एस टी कॉलरिज ने किया, ठीक है ना। इसके बाद आपको 76 क्वेश्चन नंबर पर चलते हैं, 76 क्वेश्चन नंबर पर चलते हैं। ये तो ज्यादा कुछ आ गया यार, हम्म। 75 है ना, इसके बाद 75 इसमें नहीं है क्या, दूसरा क्यों नहीं आ रहा है, ये रहा 76, 76 ये रहा आपका। तो 76 में देखिए, 76 में देखिए, बिल्कुल 76 में कह रहा है कि who among the following poets wrote the about the innocence and the experience and the bring the two contrary states of the human soul. Option B William Blake, William Blake, William Blake. इसके बाद अगला है क्वेश्चन आपका कि in which famous novel do we find the character in Heathcliff. Heathcliff किस रचना में कैरेक्टर था बताओ। बिल्कुल Wuthering Heights, Wuthering Heights, Wuthering Heights में 77 वाले में ए ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद कह रहा है कि वो, uh, which modern poet wrote the wrote line things fall apart the centre can not hold, centre can not hold, बताओ। 78, अच्छा 8 नीचे है, एक मिनट, 8 नीचे है, ये 78 नीचे है, हाँ कोई बात नहीं, आप आ जाए हम ले लेंगे, ठीक ठीक।
ठीक है भाई, ठीक है। तो 78 क्वेश्चन आपके पास आ जाए, और 78 क्वेश्चन नंबर में अगर हम जरा देखें तो देखते हैं क्या 78 नंबर का क्वेश्चन है, जरा पढ़ो। तो 78 नंबर का क्वेश्चन है और कह रहा है आपसे कि wrote the, uh, ground breaking work of human evolution title on the origin of species. तो आज चार्ल्स डार्विन आएगा भाई, चार्ल्स डार्विन ऑप्शन सही हो जाएगा, चार्ल्स डार्विन ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आते हैं 79 पर, क्वेश्चन नंबर 79, क्वेश्चन नंबर 79 क्या कह रहा है कि which modern poet wrote the things apart. भैया एक चीज बता दूं, इनमें से किसी ने नहीं लिखा था, इनमें से किसी ने नहीं लिखा था, ठीक है। इसके बाद आप आइए क्वेश्चन नंबर 80, क्वेश्चन नंबर 80 बताओ, question number 80, Who used the term objective correlative in the essay titled Hamlet and His Problem? बताओ हैमलेट एंड हिज प्रॉब्लम में किसने इस बात को चुना? टी एस इलियट, ठीक है। 81 क्या कह रहे हैं भाई, 81 क्वेश्चन में क्या वो बात हो रही है, कह रहे हैं which novelist created the fictional town of Malgudi. Malgudi fictional town है, किसने क्रिएट किया? बिल्कुल ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, R K Narayan, R K Narayan. Question number 81 C option सही हो जाएगा। 82, which famous Indian literature wrote in the novel the, uh, the Home and the World, the Home and the World, ये किसने इस बात को लिखा बताओ। क्वेश्चन नंबर 82 बिल्कुल सही हो जाएगा, Rabindranath Tagore, Rabindranath Tagore. Question number 83, question number 83, who wrote the dystopian novel 1984, 1984, 83, बिल्कुल जॉर्ज आरवेल ने लिखा, जॉर्ज आरवेल ने लिखा है, जॉर्ज आरवेल ने लिखा है, ठीक है। इसके बाद आ जाओ, आपको 84 पर लेकर चलते हैं और 84 नंबर का क्वेश्चन है, क्या कह रहा है कि which British dramatist created the character Jimmy Porter in Look Back Anger. बताओ लुक बैक एंगर किसकी रचना है? आ? बोलो ना। बिल्कुल जॉन ऑब्सबर्न, बिल्कुल भाई 84 ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ऑफ जॉन ऑब्सबर्न। 85, 85, 85 में क्या होगा? In which Shakespearean play do we find the character of Banquo? Banquo किस कैरेक्टर में, किस रचना में शेक्सपियर के पाया जाता है? 85, 85 में ऑप्शन आपका ई, बिल्कुल इनमें से कोई नहीं। बाकी सारी चीजें लिटरेचर की जो भी बातें रहती है ना, आप मेरे पेड क्लास में जाके देख लोगे, एवरीथिंग इसका सॉल्यूशन मिल जाएगा, एवरीथिंग इसका सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। इसके बाद आपको इन क्वेश्चंस के बाद आपको एक पैसेज देखने को मिला। अब, अब बात समझना कि हमने आपसे पेड क्लास में ये बात बहुत अच्छे ढंग से बताई थी कि इस तरह से पैसेज आपको आ सकते हैं, सेम यही आएगा ये मैंने नहीं बताया, लेकिन ऐसे पैसेज आ सकते हैं मैंने आपको बहुत अच्छी तरह से बताया था। तो कुल मिलाकर के एक चीज आपको मैं बताऊं कि ये जो पैसेज है, ये जो पैसेज है, ये पैसेज आप लोग पढ़ लेना, है ना, इन पैसेज को आप सभी लोग पढ़ लेना भाई, ठीक है, इन पैसेजेस को आप लोग पढ़ लेना, पैसेज बहुत लंबा है। इनके उत्तर पर हम लोग सीधा आते हैं, ठीक है ना, इनके आंसर पर सीधा हम आते हैं। 86 क्या कह रहा है? What was the author's first resolution for, for the new year? बताओ। 86 आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आपको नेक्स्ट क्वेश्चन 87 देखने को मिलेगा, 87 आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है, 87 आपको देखने को मिलेगा। क्या कह रहा है कि what did the author to the resist of the temptation of television and read more everything evening, है ना।
Question number 87 में आपको बी ऑप्शन सही हो जाएगा, sat in his room with the eyes glued to a book. Question number 87 आपको मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 88 की बात करें तो what did the author do we night when feeling cold and lonely, cold and lonely. Question number 88, 88, question number 88 कह रहा है कि ऑप्शन सी सही हो जाएगा इसमें, ऑप्शन सी सही हो जाएगा इसमें। इसके बाद आपको क्वेश्चन नंबर 89 की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर 89 की बात करेंगे और 89 कह रहा है कि what did the author buy to help himself with this the resolution, read more, read more. Question number 89, 89 में आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जो होगा option A, a book title how read the thousands words of minute, thousands words of minute. इसके बाद आपको क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करेंगे <clears throat> यानी 90 की, क्वेश्चन नंबर 90 की कह रहा है कि why did the author find it ironic that is the bought the book but had not read it yet, not read yet. बताओ क्वेश्चन नंबर 90, बिल्कुल ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। 91 पे आते हैं, what was the author's approach to making resolutions this year? क्या अप्रोच था जो इस साल अप्रोच किया पैसेज के थ्रू। पैसेज में आप पढ़ोगे समझ में आ जाएगा, जब आप पैसेज में जाएँगे तो पैसेज आप पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। 91 बिल्कुल ऑप्शन डी सही हो जाएगा, more than one, more than one. इसके बाद आपका 93, अच्छा 92 भी है ना, 92 देखिए जरा, 92, 92 ऑप्शन बी सही हो जाएगा। इसके बाद 93 की बात आएगी, 93, 93, 93 ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। 94 की बात करें, 94 की बात करूं, which one of the following words means that the opposite of cautiously? 94, 94 में आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, रेकलेसली। इसके बाद आपको फिर से एक पैसेज देखने को मिलेगा, ये देखिए एक पैसेज फिर से आपको देखने को मिलेगा। इस पैसेज की सारी बातें यहाँ हैं, तो आओ इस पैसेज की बातों को भी समझ लें। पैसेज आप लोग पढ़ लेना, ठीक है, इस पैसेज को आप लोग पढ़ लेना। What is the main advantage of the Chihuahua breed according to the author? According to the author, यानी 95 क्वेश्चन, बिल्कुल ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। 94 कि 96, हाँ 96, 96। What does the term pinch a few pockets means in the last line? In the last line, question number 96, बिल्कुल ऑप्शन बी सही हो जाएगा। इसके बाद आपको मिलेगा where does this breed of dog exercise, 97, 97 option C सही हो जाएगा। अगला है 98 के बाद, लो भैया 98 में आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, सॉरी, अ, 99 में आपका ऑप्शन बी सही होगा, 98 में डी होगा। 100 क्वेश्चन की बात करें तो 100वां क्वेश्चन है और 100 क्वेश्चन में ऑप्शन बी सही हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद फिर से आपको एक पैसेज मिलेगा और ये रहा आपका पैसेज। इस पैसेज के बाद आपको फिर से क्वेश्चन मिलेंगे, फिर से क्वेश्चंस मिलेंगे। 101, 101, 101 ऑप्शन बी, बिल्कुल ऑप्शन बी सही हो जाएगा। 102 में आए, 102 में आइए, क्या लिख रहा है कि Ganges river dolphins are listed as endangered because. 102 option B सही हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट है भाई। 103 की बात करें तो dolphin population has been completely wiped out from. Question number 103, 103, बिल्कुल ऑप्शन सी सही हो जाएगा, the upper reaches of many rivers. इसके बाद क्वेश्चन नंबर 104, 104 बिल्कुल ऑप्शन बी सही हो जाएगा, इसका भी बी इसका भी सही हो जाएगा। 105 बिल्कुल इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला पैसेज है, सोचिएगा कि चार चार पांच पांच पैसेज दे रहा है, अब और क्या बताएं इससे ज्यादा। क्वेश्चन नंबर 107 ऑप्शन बी सही हो जाएगा, Birbal was observant and logical. Question number 108 option C सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 109, क्वेश्चन नंबर 109 ऑप्शन डी सही हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर 110, क्वेश्चन नंबर 110 ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला देख लीजिएगा, ग्रामर से आया क्वेश्चन, एरर स्पॉट। मैंने बहुत से एरर स्पॉट्स कराए हैं, आप लोग क्लासेस को देखोगे तो अपने आप समझ में आ जाएगा चीजें।
कह रहा है कि man has scarcely understand the improves of clean water, बहुत बढ़िया, more than one of the above या फिर नन ऑफ the above. भाई यहाँ पर बात पास्ट की हो रही है तो यहाँ पर आपको अंडरस्टूड करना होगा, यानी आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ऑप्शन बी। 112 की बात करें तो द मैंगोज, तो पहले तो वर्क करिए यहाँ, distributed between all the children, तो जब प्लूरल हो गया तो बिटवीन क्या, अमंग करो भाई, अमंग करो, आ? तो सीधी सी बात है ऑप्शन डी, दो ऑप्शन में गड़बड़ थी, दो ऑप्शन में गड़बड़ थी। इसके बाद आपको 116 की बात कर लें, सॉरी 113 की, तो 113 में आपका क्या कह रहा है, some of the people stopped him from moving further. भैया एक बात आपको बता दूं, ठीक है ना, ऑप्शन डी, दो ऑप्शन में गड़बड़ है, some some of the people stopped him, सीधी सी बात, ठीक है। इसके बाद आइए, my sister Rani was practising how to riding a bicycle, याद रखना how to ride होगा, टू प्लस we one, तो ऑप्शन सी गड़बड़ हो जाएगी, ऑप्शन सी गड़बड़ हो जाएगी। इसके बाद आ रहा है आपका 115, 115, 115, बिल्कुल आपको यहाँ बी ऑप्शन सही होगा, शीप होता है, शीप्स नहीं, शीप ऑलरेडी अपने आप में प्लूरल होता है। 116 कह रहा है कि the teacher ask me to meet her on, on नहीं एट होगा, टाइम, छोटे मोटे टाइम के सेगमेंट के लिए एट का यूज होता है ना।
116 ऑप्शन सी एट होगा। 117 she neither confirm not deny, noun to noun आता है, है ना, तो सीधा सीधा आप अगर आपका ये सिंगुलर है तो इसको आप डिनाइज कर दो, सिंगुलर कर दो, ऑप्शन सी में गड़बड़ है। 118 she was taken aback from, she was taken aback from, aback from ना करके इसको अबैक बाई कर दो, ऑप्शन बी सही है। Question number nineteen, one nineteen, question number 119, option यहां भी वही हाल होगी, टू सजेस्टिव नहीं, टू सजेस्ट करिए ना, टू सजेस्ट करिए ना। 119 option B, two plus B one. God's justice will prevailed नहीं होता, प्रिवेल करिए, विल के साथ पास्ट कैसे आ जाएगा, प्रिवेल। अगला है भाई, इसमें आपको कुछ इंपॉर्टेंट सेगमेंट्स फिलअप करने हैं, चलो फिल करो। 121 में ऑप्शन ई, ऑप्शन ई क्यों? Rose ran so fast, she tripped and, and fell होना चाहिए, बिल्कुल second form of the verb, ठीक है, और second form of the verb है नहीं कहीं, तो नन ऑफ the above. अगला 122, 122 में ऑप्शन बी हो जाएगा, is playing होगा। नाउ, नाउ यानी अभी तुरंत की बात, कंटिन्यूस फॉर्म की बात कर रहा है। 123, 123, the world is slowly coming to realise, realising या रियलाइज। 123 बिल्कुल ऑप्शन ए सही हो जाएगा, रियलाइज होगा, to realise, two plus V one. The old, old neem tree which compound for 50 years, 50 वर्ष का है भाई, है ना, तो कहीं ना कहीं हमारे पास क्या आना चाहिए, बहुत पास्ट आना चाहिए। 124 ऑप्शन ए सही हो जाएगा, हैड स्टूड। क्वेश्चन नंबर 125, क्वेश्चन नंबर 125, 125 का ई, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 126, 126, क्वेश्चन नंबर 126, इन्फेक्टेड नहीं गड़बड़ है, इन्फेस्टेड है तो विद ऑप्शन आएगा, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। ठीक है, 127, she shuddered the dreadful sight, बिल्कुल option E, none of the above. Question number 128, 128, the town was plunged darkness into हो जाएगा, इनटू हो जाएगा 128, 128, 129 option E, none of the above, a gentleman should be true his words, of by from कुछ नहीं, टू होना चाहिए। 130, question number 130, Tagore was awarded the Nobel Prize for literature ना, बिल्कुल ऑप्शन सी सही हो जाएगा। चलिए इसमें देख लेते हैं फटाफट, देख लेते हैं फटाफट। A person who draws map is called, map draw करने वाले को क्या कहते हैं? बिल्कुल option C, cartographer. 132, the correctly spelled word following is, इसमें से कौन से शब्द करेक्टली स्पेल्ड है, मतलब सही लिखा हुआ है, यही लिखा हुआ है, नार्सिसिस्टिक, नार्सिसिस्टिक। 133, Option C सही होगा इसमें भी। 133 ऑप्शन सी वैक्यूम, वैक्यूम में डबल सी नहीं होता, डबल यू होता है, ध्यान रखना। The correct spelled word in the following accommodation, accommodate. 134 option B सही हो जाएगा। 135, 135 the correct spelled word embrace, embrace. 135 option B सही हो जाएगा। He won the game by the skin of his teeth. Question number 136 option C सही हो जाएगा, just barely. Question number 37, 137, the villagers were left to escape the barrel. 137 option B सही हो जाएगा। इसके बाद आ जाओ 138, 138 ऑप्शन ई सही हो जाएगा। 139, 139 ऑप्शन सी याद रखना, option C, option C other भी हो सकता है, ध्यान रखना, अदर भी यहां पर। इसके बाद आ जाओ, our task had been completed before sunset, मतलब एक्टिव वॉइस चुनना है, तो 141 ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा, ठीक है। 142 बिल्कुल आपका ऑप्शन सी सही हो जाना है। 143, 143 ऑप्शन बी सही हो जाएगा। 144 the shopkeeper lord the prices, 144 बिल्कुल ऑप्शन बी करेक्ट हो जाना। 145, 145 एक ऑप्शन बी सही हो जाएगा।
इसको जरा देखिए भाई, एक सौ छियालीस, एक सौ छियालीस ऑप्शन सी सही हो जाएगा, हैज आएगा, ठीक है। एक सौ सैतालीस बिल्कुल ऑप्शन बी आएगा, याद रखना। एक सौ अड़तालीस, एक सौ अड़तालीस ऑप्शन ए हो जाएगा, हैज हो जाएगा। एक सौ उनचास, one four nine option A हो जाएगा। एक सौ पचास, एक सौ पचास ऑप्शन बी। ये रहे आपके कंप्लीट एनालिसिस। और अब आपको और कुछ नहीं, एक बात समझनी जरूरी है कि आखिर ये लिटरेचर का सेगमेंट जो दे दे रहा है, ये बच्चों के लिए थोड़ी समस्या का विषय बन गया है। कुछ मत करिएगा, सिर्फ आपको हमारे यहाँ से बैचेस लेकर के ही चीज़ें आप आगे बढ़ा सकते हो। तो अपनी आने वाली नेक्स्ट एस्टेट के लिए तैयार हो जाए। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।